हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग, नमस्कार। Technical education I T I YouTube channel पर आपका स्वागत है। तो दोस्तों आज हम आप लोग को एक मेंटेनेंस के बारे में बताएंगे। जैसे कि आप ये पार्ट्स देख रहे हैं ना, ये CNC LATHE का है ना, ये CNC LATHE का SEIMENS CONTROLLER का टरेट है। जो टरेट जो है मूव नहीं कर रहा है। इसका मतलब है कि हम लोग एम जीरो सिक्स करके कॉल कर रहे हैं टूल को, तो ये टूल जो है कॉलिंग नहीं हो रहा है। जो भी टूल हम लोग कॉलिंग कर रहे हैं ये कॉल हो नहीं रहा है। तो क्या प्रॉब्लम है, जरा हम लोग इसको विस्तार से देखेंगे वीडियो को स्टार्टिंग से लेकर के लास्ट तक। तो दोस्तों हम लोग क्या किए हैं कि इस टरेट सेट को ही हम लोग पूरा क्या किए हैं, खोल करके हम लोग इसको क्या किए हैं, क्लीन करके मैकेनिकल पार्ट्स, इलेक्ट्रिकल पार्ट्स सभी चीज़ को हम लोग क्लीन किए हैं। और ये मोटर जो यहाँ पर जनरेटर लगा हुआ है, स्टेपर मोटर टाइप का, ये मोटर जो है इस मैकेनिकल पार्ट्स को रोटेट नहीं कर पा रहा है, ठीक है। तो यहाँ आप देख रहे हैं ना, ये मैकेनिकल पार्ट्स पूरा जंग लगा हुआ है और ये मैकेनिकल पार्ट्स को रोटेट नहीं कर पा रहा। जितना भी गियरिंग सिस्टम है ये जो है स्टेप बाय स्टेप जो है रोटेट नहीं करा पा रहा है। तो हम लोग क्या करें, इसको पूरे पार्ट्स को जो है सभी चीज़ को ओवरऑलिंग करेंगे, मतलब क्लीन करेंगे, बाद में ओपन करके टोटली सारे पार्ट्स को अलग-अलग करके हम लोग क्या करेंगे, उसको क्लीन करेंगे। क्लीन करने के बाद फिर इसके बाद फिर रीअसेंबल करेंगे। रीअसेंबल करके क्या करेंगे हम लोग, इसको क्या करेंगे, फिर मोटर द्वारा चेक करेंगे। तो अगर बाहर में इसको हम लोग चेक करते हैं तो मोटर कहाँ से लाएंगे। तो हम लोगों ने क्या किए हैं, कंप्यूटर का यूपीएस, जो यूपीएस में बैटरी लगता है बारह वोल्ट का, डीसी बारह वोल्ट का, तो उस बैटरी को हम लोग ले आए हैं इसको चेक करने के लिए। और ये जो यहाँ पर मोटर लगा हुआ है ये भी आपका बारह वोल्ट से चलने वाली मोटर है। ओके, तो जब भी इस तरह का कोई प्रॉब्लम होता है या कोई भी इस मशीन पर जिसमें टरेट लगा हुआ है, तो टरेट को आप आसानी से इस तरह आप मेंटेनेंस कर सकते हैं अगर कोई भी प्रॉब्लम होता है तो। क्योंकि हम लोग क्या करते हैं कि बाहर से अगर सर्विस इंजीनियर को बुलाते हैं तो ये बहुत सारा प्रॉब्लम होता है। ओके दोस्तों, तो फिर हम लोग क्या करते हैं कि अपने से भी आप इस वीडियो के माध्यम से आप सर्विस कर सकते हैं और बना सकते हैं। बहुत सारा कॉस्ट आप इसको सेव कर सकते हैं, बचा सकते हैं। तो जैसे ये सेकेंड ईयर का ट्रेनिंग लोग हैं, स्टूडेंट लोग हैं I.T.I के, तो क्या किया ये लोग भी मेंटेनेंस चैप्टर भी है और मेंटेनेंस भी कर रहा है। जितना भी मैनुअल मशीन है, लेथ मशीन, मिलिंग जो भी है, ये लोग अपने से करता है। और सीएनसी को भी इस लोगों ने हाथ लगाया है और स्टार्ट किया है। जैसे आप देख रहे हैं ये हाथ लगा है, ये बहुत ही खास चीज़ है, बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है। जितना भी आप पढ़ाई कीजिएगा, अगर आप मेंटेनेंस नहीं करेंगे तो आप सारे पार्ट्स को नहीं देख पाएंगे और सारे पार्ट्स को नहीं जान सकेंगे। तो दोस्तों इसीलिए हम लोगों ने क्या किए हैं कि जितना भी पढ़ाते हैं ट्रेनिंग देते हैं, साथ साथ में सारे मशीन को हम लोग खोल करके जितना हो सके हम लोग खोल करके सारा गियरिंग पार्ट्स, लुब्रिकेशन पार्ट्स, जो भी पार्ट्स हैं ये हम लोग खोल करके ट्रेनिंग देते हैं और मेंटेनेंस कराते हैं ताकि बच्चे जो है अधिक से अधिक जानकारी ले सकें। तो उसी प्रकार हम लोग जो है ये कंटिन्यूस काम हम लोग करवाते हैं और आप देख रहे हैं। ओके, तो इन लोगों ने यही किया है कि बार बार इन लोगों ने कोशिश किया है, बार बार ये प्रॉब्लम कर रहा है, बार बार कोशिश किया, बार बार प्रॉब्लम कर रहा है। मतलब लास्ट में हम लोगों ने एक सक्सेस अचीव की है। मतलब हम लोगों ने क्या किया है, ये बन ही गया है। और मैकेनिकल के साथ साथ इलेक्ट्रिकल का भी थोड़ा बहुत इन लोगों को नॉलेज हो गया है कि एक बैटरी के साथ हम लोग कैसे इसको कनेक्शन करेंगे। ये देखिए, देख रहे हैं आप, है ना, इसमें कलर कोड किया है कि एक रेड कलर का है, दूसरा ब्लैक कलर का है। तो इसको क्या किए लोग, टच किए, देख रहे हैं ना आप, रोटेट हो रहा है ये। तो मैकेनिकल के साथ साथ ये बच्चे लोग जो क्या किए हैं, इलेक्ट्रिकल का भी थोड़ा बहुत जानकारी हो गया है कि ये आखिर मोटर कैसे घूमता है, कि ये 12 वोल्ट का डीसी मोटर के साथ डीसी बारह वोल्ट का डीसी बैटरी के साथ क्या किया है लोग जोड़ दिया है और इस मोटर को रोटेट करके देखा है। अब देख रहे हैं अच्छी तरह से दिखाई दे रहा है आप लोग को वीडियो में कि इस तरह जो है सीएनसी का टरेट घूमता है। जब हम लोग कमांड देते हैं M zero six, T zero one, T zero two, T zero four, zero, T zero five, जो भी टूल आप घुमाते हैं या कॉल करते हैं तो इसी तरह ये रोटेट होके बंद हो जाता है। ओके, तो दोस्तों ये जो टरेट है ये हमारे मशीन में 8 स्टेशन मतलब 8 गो टूल होल्ड होता है। तो किसी किसी में ज़्यादा हो सकता है, ये अलग बात है, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन टरेट का अंदर का पार्ट्स शायद ही किसी ने देखा होगा या बहुत कम लोग देखते हैं। लेकिन हम लोग ने बच्चे लोग को ट्रेनिंग के साथ साथ ये सारी चीज़ हमने दिखा दी है और मेंटेनेंस भी करवा दिए हैं, सारा रिपेयर कर दिए हैं। तो सारा चीज़ हम लोग खोल करके फिर क्या किए हैं, साफ़ सुथरा किए हैं, है ना। डीजल ऑयल किरोसिन आदि से हम लोग साफ़ सुथरा किए हैं। क्लीन करने के बाद हम लोग क्या किए हैं, फिर से रीअसेंबल किए हैं। तो ये आप वीडियो को कंटिन्यूस देखिए। तो जैसे आपने वीडियो देख रहे हैं कंटिन्यूस, तो ये क्या कर रहा है कि ये लोग ऑयलिंग कर रहा है ताकि बार बार हम लोग खोलना ना पड़े, है ना। क्योंकि बार बार ये इतना ज़्यादा इसमें स्क्रू लगा हुआ है कि बार बार ये ओपन करना संभव नहीं है, पॉसिबल नहीं है। क्योंकि बहुत ही ये इंपॉर्टेंट चीज़ है, बहुत ही खास चीज़ है, बहुत ही प्रिसीजन वर्क है। प्रिसीजन मतलब बहुत ही सूक्ष्म वर्क है। तो ये नॉन टेक्निकल के लिए पॉसिबल नहीं है। थोड़ा बहुत इसको खोलने के लिए या देखने के लिए, कुछ बनाने के लिए आपको टेक्निकल होना बहुत ज़रूरी है। इसके बाद ये लोग एक बार ये लोग क्या कर रहे हैं कि एक दोबारा असेंबल कर रहे हैं, मतलब फिटिंग कर रहे हैं सीएनसी मशीन में। फिर इसके बाद क्या करेंगे हम लोग, चला के देखेंगे सही में ये घूमता है या नहीं घूमता है। चलो हम लोग इसको कंटिन्यूस देखते हैं। तो ये सारे ट्रेनिंग लोग जो है अपने मेहनत से, अपने बल से ये लोग फिट कर रहे हैं और किस तरह ये लोग स्टार्टिंग किए हैं, किस तरह ये लोग जो है लास्ट में भी ये लोग फिटिंग कर रहे हैं। देख रहे हैं ना ये मशीन है ना, ये बेड सब लगा हुआ है, ठीक है, ये टेलीस्कोप है और ये लोग कनेक्शन भी अपने से करेंगे, देखिएगा, ठीक है। ये सीएनसी टर्निंग मशीन लिखा हुआ है, आप देख रहे हैं। ओके, तो ये आप सामने से देख रहे हैं लिखा हुआ है मशीन, ये कीबोर्ड सब है। ओके, तो अभी हम लोग क्या करेंगे, ये सब सारा चीज़ को कनेक्शन होने के बाद हम लोग लास्ट में एक बार हम आपको वीडियो दिखाएंगे ज़रूर, आगे कंटिन्यूस देखते रहिएगा। और अगर वीडियो को सब्सक्राइब नहीं किए तो ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा और जितना हो सके शेयर कीजिएगा, कमेंट्स कीजिएगा, ताकि हम आपके लिए जो है और भी अच्छे से अच्छे वीडियो बना सके, या अगर इसमें कोई त्रुटि है तो हम आपको सुधार करके दें। तो जैसे आप देख रहे हैं ना, ये बन गया है, टरेट घूम भी रहा है, है ना। तो ये लड़के लोगों ने खास चीज़ बनाया है और इम्पोर्टेंट चीज़ बनाया है, ये लोग ने सक्सेस पा लिया है। ओके, तो इतना मेहनत के बाद, है ना, इतना मेहनत के बाद जो ये ट्रेनिंग जो है सक्सेस मिल गया है और ये लोग ने बन के दिखा दिया है, है ना। तो मैंने ये लोगों को क्या किया कि सिर्फ गाइड किए हैं, ऐसे करना है, ऐसे करना है, बस ऐसे करते गया है, ये लोग फॉलो करते गया है और ये लोग जो है एक दिन सक्सेस मिल ही गया है। तो ये मशीन जो है करीब आठ घंटे बारह घंटे तक समय लगा ये मशीन बनने में। ओके दोस्तों, तो ये बहुत क्रिटिकल चीज़ है, बहुत ही डिफ़िकल्ट चीज़ है, तो इसीलिए इस लोग को टाइम लगा। तो फिर से हमने आपको दिखा रहे वीडियो, देखिए कि जैसे ऑन किए तो मशीन इस तरह दिखा रहा था। अब इसको हम लोग होम पोजीशन करेंगे, क्योंकि पहले होम पोजीशन भी नहीं जा रहा था, टूल वापस भी नहीं जा रहा था, कॉलिंग भी नहीं हो रहा था, तो ये सारा चीज़ प्रॉब्लम आ रहा था। तो ओके दोस्तों, तो ये आप स्टार्टिंग से वीडियो को जरूर लास्ट तक देखिए ताकि आपको अच्छी तरह से सीख मिले, नॉलेज मिले, ताकि आप किसी भी कंपनी में ना जॉब कर रहे हो या काम कर रहे हो तो आप अपने से कर सकते हैं। तो ज़रा वीडियो को देखिएगा, लास्ट में भी हमने दिखा रहे हैं कि टूल को कॉलिंग कर रहे हैं बार बार, और स्क्रीन का भी हम स्क्रीन पर हम आप लोग को दिखा रहे हैं, और लास्ट में थोड़ा बहुत हम इसको हम रन करा कर भी दिखा देंगे कि ये सही में ये रोटेट हो रहा है, है ना, कॉलिंग किए तो रोटेट हो रहा है। ओके, इसका मतलब ये सक्सेस हो गया है। तो ये बहुत ही टाइम लग गया है बनने में, लेकिन फिर भी ये सक्सेस मिल गया है। ओके, तो पहले टूल नहीं था, लेकिन अभी हम लोग टूल लगा करके ट्राई भी किए हैं। तो अब ये टूल सही तरह से आ रहा है। हर एक टूल जो भी हम लोग टूल कॉलिंग कर रहे हैं, M zero six, T zero one, two three four जो भी है डायल करके हम लोग कॉलिंग कर रहे हैं तो ये आ रहा है। ओके, तो मतलब कितना ये सक्सेस मिल गया है। तो इस वीडियो के माध्यम से आप भी सक्सेस मिल सकते हैं और नॉलेज मिल सकता है, जानकारी मिल सकता है, क्योंकि ये इतना बड़ा चीज़ आप बना के दे दीजिए किसी कंपनी को तो ये बहुत बड़ा सेविंग है, बहुत बड़ा अचीवमेंट है। ओके दोस्तों, तो अभी हम थोड़ी देर में इसको थोड़ा बहुत चला के भी दिखा देंगे, मशीन को रन करके दिखा देंगे, मतलब ये रन हो रहा है या नहीं। चलिए थोड़ा सा कंटिन्यू वीडियो को देखिएगा। तो दोस्तों आपने वीडियो को देख लिए, समझ भी गए होंगे, है ना। इसको हम ऑपरेशन भेज दिए हैं। तो अगर वीडियो को अच्छा लगा तो ज़रूर कमेंट्स कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और वीडियो के साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करना ना भूले, क्योंकि।